सभी साथियों को नमस्कार। बिहार सक्षमता परीक्षा में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उस पर आधारित ज्योग्राफी के टॉप 1000 महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए लेकर आया हूं। तो चाहे वह बिहार सक्षमता परीक्षा हो, BPSC TRE 3 का एग्जाम हो, प्रधान शिक्षक का एग्जाम हो, ज्योग्राफी से इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं आएगा। तो अगर आप हमारे चैनल Kaushik G.S Academy से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सभी सब्जेक्ट का टॉप प्रश्नों का सीरीज हम लेकर आने वाले हैं, जितने भी टॉपिक से एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष किस द्वीप का अंग था? तो प्राचीन भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष जम्बू द्वीप का अंग था। किसका अंग था? जम्बू द्वीप का। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया? तो सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए ग्रीक भाषा में किया गया। किस भाषा में किया गया? ग्रीक भाषा में। अगला प्रश्न है, भारत विषुवत रेखा के उत्तर में स्थित है। अभी हम नीचे में मैप पर इसे डिटेल में देखेंगे। तो भारत विषुवत रेखा के उत्तर में स्थित है। अगला है, भारत 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है। नेक्स्ट है, 68 डिग्री 7 मिनट से लेकर संतानवे डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर के बीच भारत स्थित है। भारत की स्थिति आप यहाँ पर मैप पर देख लीजिए। 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच भारत स्थित है। साथ में 68 डिग्री 7 मिनट से लेकर संतानवे डिग्री 25 मिनट तक पूर्वी देशांतर के बीच भारत क्या है, स्थित है। भारत का उत्तर से दक्षिण की लंबाई 3214 किलोमीटर है और इसका पूरब से पश्चिम की लंबाई 2933 किलोमीटर है। कितना है? 2933 किलोमीटर। आप यहाँ पर भारत की स्थिति ग्लोब पर देख सकते हैं। भारत कहाँ स्थित है? तो भारत इस जगह पर स्थित है। और आपका यह क्या है? विषुवत रेखा है। तो भारत किस गोलार्ध में है? उत्तरी गोलार्ध में इंडिया क्या है, स्थित है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत पूर्णतः क्या है? उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। भारत की आकृति चतुष्कोणीय है। कैसा है? चतुष्कोणीय है। नेक्स्ट प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व में सातवें तथा जनसंख्या की दृष्टि से दूसरे स्थान पर है। क्या स्थान पर है? दूसरे स्थान पर। अगला प्रश्न है, भारत का क्षेत्रफल कितना है? तो भारत का क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। अगला प्रश्न है, भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? तो 3214 किलोमीटर है। और भारत की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई कितनी है? तो भारत का पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई है 2933 किलोमीटर। कितना है? 2933 किलोमीटर। अगला प्रश्न है, भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई है 15,200 किलोमीटर। द्वीपों सहित भारत के तटरेखा की लंबाई है सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर। भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? तो इकसठ सौ किलोमीटर है। भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना परसेंट है? तो 2.4 परसेंट है। कितना परसेंट है? 2.4 परसेंट। भारत में कितने राज्य समुद्र तटरेखा में है? तो भारत का कुल नौ राज्यों जो है वो समुद्र तटरेखा से क्या है? सटा हुआ है। आप देख सकते हैं गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल कहाँ से सटा हुआ है? समुद्र तट से सटा हुआ है। अगला प्रश्न है, किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो गुजरात की तटरेखा क्या है? सबसे लंबी है। अगला प्रश्न है, कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत से मध्य के, भारत के मध्य से होकर क्या करती है? गुजरती है। अगला है, भारत के कितने राज्यों कर्क रेखा से गुजरती है? तो भारत का कुल आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरता है। वो आपका है मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात से होकर क्या होता है? कर्क रेखा गुजरती है। अगला प्रश्न है, भारत का दक्षिणतम बिंदु है। तो भारत का दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट। कौन है? इंदिरा पॉइंट। और भारतीय भूमि का सर्वाधिक उत्तरी भाग कौन है? तो वो इंदिरा कॉल है। कौन सा है? इंदिरा कॉल। अगला प्रश्न है, भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? तो ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत की मुख्य भूमि को रामेश्वरम द्वीप से कौन अलग करता है? तो ये चंबल चैनल क्या करता है? पंबन चैनल अलग करता है। कौन करता है? पंबन चैनल। अगला प्रश्न, आदम का पुल किन दो देशों के मध्य स्थित है? तो आदम का पुल भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है। अगला है दीव, एक द्वीप है, ये कहाँ है? गुजरात के तट पर स्थित है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है, दक्कन पास किसके बीच स्थित है? दक्कन पास दक्षिणी अंडमान एवं छोटा अंडमान के बीच स्थित है। अगला प्रश्न, श्रीलंका को भारत से पृथक करती है। तो श्रीलंका को भारत को श्रीलंका को भारत से पृथक करती है पाक जल संधि। कौन? पाक जल संधि। अगला प्रश्न है, भारत तथा चीन के बीच सीमा बनाने वाली रेखा कौन सा है? तो वो मैकमोहन रेखा है। कौन सा है? मैकमोहन रेखा। अगला है, कोंकण तट कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है? तो कोंकण तट गोवा से दमन तक विस्तृत है। अगला प्रश्न है, भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके द्वारा सीमांकित की गई है? तो रेड क्लिफ लाइन। कौन सा है रेखा? Red Cliff line. अगला प्रश्न है, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है? तो ये सबसे ज़्यादा है बांग्लादेश के साथ। किसके साथ है? बांग्लादेश के साथ 4000 प्लस किलोमीटर है। सबसे छोटी स्थलीय सीमा भारत की किस देश के साथ है? तो वो भूटान के साथ है। अगला प्रश्न है, भारत की पूर्वी समुद्री तट किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है कोरोमंडल के नाम से। जो पूर्वी समुद्री तट है इंडिया का, वो कोरोमंडल के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति किस प्रकार हुई? तो ये प्रवाल द्वीप है। क्या है? प्रवाल से इसकी क्या हुई? उत्पत्ति हुई।
अगला प्रश्न, न्यूमुर द्वीप कहाँ है? तो न्यूमुर द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है। अगला है, स्वतंत्रता से पूर्व कौन सा भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता था? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह काला पानी के नाम से जाना जाता था। यहाँ पे कैदियों को काला पानी की सजा दी जाती थी। अगला प्रश्न है, लक्षद्वीप समूह स्थित है तो यह अरब सागर में स्थित है। कहाँ स्थित है? अरब सागर में। अगला प्रश्न था, कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है? तो रामेश्वरम भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है। थार मरुभूमि कहाँ स्थित है? तो थार मरुभूमि राजस्थान में स्थित है। अगला प्रश्न, दक्षिण गंगोत्री क्या है? दक्षिण गंगोत्री अंटार्कटिका में स्थापित भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र है, है ना। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं तो वर्तमान समय में भारत के किस स्थान को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है? तो सियाचिन को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, हैदराबाद का जुड़वा नगर कौन सा है? तो सिकंदराबाद को हैदराबाद का जुड़वा नगर कहा जाता है। कोच्चि का जुड़वा नगर कौन सा है? तो एर्नाकुलम। जम्मू कश्मीर राज्य का वह हिस्सा जिस पर चीन का अधिकार है क्या कहलाता है? तो इसे अक्साई चीन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अक्साई चीन। भारत का एकमात्र शीत मरुस्थल है तो कौन सा है? वो लद्दाख है। कौन है? लद्दाख। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं तो किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? तो ये आपका है उत्तर प्रदेश। कौन सी है? उत्तर प्रदेश। भारत अवस्थित है तो पहले हमने जिक्र किया आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश, और यहाँ पर तथा देशांतर में अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच में क्या है? इंडिया स्थित है। भारत किस गोलार्ध में है? तो उत्तरी और उत्तर पूर्वी गोलार्ध या उत्तरी गोलार्ध बोल सकते हैं आप। इंदिरा पॉइंट किसकी दक्षिणतम नोक है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की दक्षिणतम नोक है। नेक्स्ट है, भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग किस राज्य में अवस्थित है? तो ये आपका जम्मू कश्मीर राज्य में अवस्थित है। किस राज्य में अवस्थित है? जम्मू कश्मीर राज्य में अवस्थित है। अगला है, पटकाई की पहाड़ियाँ भारत को अलग करती है, तो म्यांमार से भारत को पटकाई की पहाड़ियाँ क्या करती है? अलग करती है। अगला प्रश्न है, भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा निर्धारण किसने किया? तो सर सिरिल जॉन रेडक्लिफ ने किया। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा है? तो त्रिपुरा तीनों तरफ से किससे घिरा है? बांग्लादेश से घिरा है। नेक्स्ट, डुरंड लाइन निम्नलिखित दो देशों के बीच की सीमा है, तो पाकिस्तान और भारत। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की सीमा को क्या कहते हैं? डुरंड लाइन कहते हैं। भारत के किस भाग में बैरन ज्वालामुखी द्वीप स्थित है? तो अंडमान द्वीप समूह में बैरन ज्वालामुखी द्वीप क्या है? स्थित है। अगला प्रश्न है, कौन से भारतीय राज्य में प्रातःकाल में सूर्य की किरणें सबसे पहले पड़ती है? तो जो सबसे पूर्वी राज्य होगा उसी में पड़ेगा, तो अरुणाचल प्रदेश है। भारत के किस प्रदेश की सीमाएँ तीन देशों क्रमशः नेपाल, भूटान एवं चीन से मिलती है? तो वो किसकी मिलती है? वो आपका सिक्किम की मिलती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत है हिमालय। हिमालय पर्वत एक मुख्य प्रकार का वलित पर्वत है या इसे नवीन मोरदार पर्वत भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो ये गॉडविन ऑस्टिन है।
अगला है, भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी है कंचनजंगा। कौन सी है? कंचनजंगा। अगला है, भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? तो हिमालय को नवीनतम पर्वत श्रेणी के में रखा गया है। भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है कंचनजंगा। कौन सा है? कंचनजंगा। अगला प्रश्न है, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई? तो टेथिज भूसन्नति से हुई थी। हिमालय का पाद प्रदेश किस नाम से जाना जाता है? तो इसे शिवालिक के नाम से जाना जाता है। अगला है, नंदा देवी स्थित है तो उत्तराखंड में नंदा देवी स्थित है। बद्रीनाथ अवस्थित है तो कुमाऊं हिमालय में बद्रीनाथ अवस्थित है। कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? तो यह है गॉडविन ऑस्टिन। कौन है? Godwin Austen. अगला प्रश्न है, काराकोरम पर्वत श्रेणी का पूर्व नाम है तो कृष्णागिरी। काली एवं तिस्ता नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? ये नेपाल हिमालय है। कौन है? नेपाल हिमालय। किस हिमालय चोटी को सागर माथा कहते हैं? तो माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सतलज एवं काली नदियों के बीच हिमालय की कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? तो सतलज एवं काली नदियों के बीच कुमाऊं हिमालय स्थित है। नेक्स्ट है, लघु हिमालय श्रेणी को ढालों पर मिलने वाले छोटे घास के मैदानों को उत्तराखंड में क्या कहा जाता है? तो इसे बुग्याल एवं प्यार कहा जाता है। अगला प्रश्न, हिमालय की श्रेणी में मिलने वाली संकीर्ण तथा अनुदैर्ध्य लंबी घाटियों को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे दुन के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? दुन के नाम से। अगला प्रश्न, लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छोटे घास के मैदानों को जम्मू कश्मीर में क्या कहा जाता है? तो इसे मर्ग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडमंड हिलेरी तथा तेंजिन नोर्गे द्वारा विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले किस वर्ष विजय प्राप्त की गई? तो उन्नीस सौ तिरपन में विजय प्राप्त की गई। अगला प्रश्न, नंदा देवी चोटी है तो कुमाऊं हिमालय का एक भाग है नंदा देवी चोटी। अगला प्रश्न देख लीजिए, हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकानयोमा कहाँ स्थित है? ये म्यांमार में स्थित है। नेक्स्ट है, कुल्लू घाटी किन किन पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है? तो धौलाधर तथा पीर पंजाल के बीच अवस्थित है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है तो नंदा देवी। कौन सी है? नंदा देवी। हिमालय का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कंचनजंगा भारत के किस राज्य में अवस्थित है? ये सिक्किम में अवस्थित है। कंचनजंगा कहाँ है? सिक्किम में अवस्थित है। नेक्स्ट है, सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो वह अरावली सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी में आता है। अगला प्रश्न है, भारत में कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक राज्य में फैली हुई है? तो अजंता की गुफाएं केवल एक राज्य में फैली हुई है। भारत में सबसे प्राचीन बलित पर्वतमाला कौन सी है? वो अरावली है। अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? तो इसे गुरु शिखर कहा जाता है। पश्चिमी घाट क्या है? तो एक भ्रंश कगार को क्या कहा गया है? पश्चिमी घाट कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है?
तो पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। अगला है प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी है तो अन्नामुदी। कौन है? अन्नामुदी। नेक्स्ट है पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों को सम्मिलन स्थल किया कहते हैं, तो इसे नीलगिरी पहाड़ी कहा जाता है। अगला है भारत के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित पहाड़ियाँ कौन सी है? तो वो कार्डेमम है। पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर है महेंद्रगिरी पर्वत। कौन सी है? महेंद्रगिरी पर्वत। अगला है कार्डेमम पहाड़ी कहाँ अवस्थित है? तो ये आपका केरल में अवस्थित है। कार्डेमम पहाड़ी कहाँ अवस्थित है? तो ये केरल में अवस्थित है। अगला प्रश्न है गिरनार पहाड़ी कहाँ अवस्थित है? गुजरात में अवस्थित है। गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ किस राज्य में अवस्थित है? ये मेघालय में अवस्थित है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अन्नामुदी है। भारत एवं म्यांमार के बीच सीमा निर्धारण करने वाली तीन पर्वत श्रेणियां हैं, खासी, पटकाई तथा अरकान योमा। कौन है? अरकान योमा। अगला प्रश्न है छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो पारसनाथ है। कौन है? पारसनाथ। धूपगढ़ चोटी स्थित है तो सतपुड़ा रेंज में धूपगढ़ चोटी स्थित है। अरावली श्रेणी किस राज्य में स्थित है? तो अरावली श्रेणी राजस्थान राज्य में स्थित है। हिमालय के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितना है? तो 8848 मीटर। अगला प्रश्न की तरफ चलते हैं तो कोडाई कनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? तो ये पालनी पर्वत श्रृंखला पर स्थित है। किस राज्य में सबरीमाला स्थित है? तो केरल में क्या है? सबरीमाला स्थित है। नेक्स्ट है गुरु शिखर चोटी किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में गुरु शिखर चोटी स्थित है। अगला है सेवराय पहाड़िया कहाँ अवस्थित है? सेवराय पहाड़िया तमिलनाडु में अवस्थित है। नेक्स्ट है हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? तो हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है नामचा बर्मा। क्या है? नामचा बर्मा। नेक्स्ट है नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है तो सतपुड़ा पहाड़ियाँ इसके मध्य क्या है? स्थित है। अगला प्रश्न है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो सैडल पीक है। कौन सी है? Saddle peak. आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था? तो खैबर दर्रे से होकर आर्य भारत में क्या हुए थे? प्रवेश किए थे। जवाहर सुरंग नाम किस प्राकृतिक पर्वतीय दर्रे को दिया गया है? तो ये बनिहाल दर्रे को जवाहर सुरंग नाम दिया गया है। अगला प्रश्न देख लीजिए आप। अगला प्रश्न है हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है तो शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है। पिपली दर्रा घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? तो ये अरावली भाग में स्थित है। जोजिला दर्रा श्रीनगर और लेह लेह को जोड़ता है। पालघाट दर्रा किन दो राज्यों को जोड़ता है? तो केरल तमिलनाडु को पालघाट दर्रा जोड़ता है। तुजू दर्रा भारत को किस राज्य से जोड़ता है? तो ये म्यांमार को जोड़ता है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट है बोमदिला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न देख लीजिए आप।
जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर में। कौन सा दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है? तो नाथुला एवं जलेपला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है? तो बनिहाल से होकर गुजरता है। नेक्स्ट है, टोगुप दर्रा भारत को किस देश के साथ जोड़ने वाला पर्वतीय मार्ग है? तो ये म्यांमार को जोड़ने वाला पर्वतीय मार्ग है। नेक्स्ट है, खैबर का दर्रा कहाँ है? तो ये पाकिस्तान में है। कहाँ है? पाकिस्तान में। अगला है, बुर्जिला तथा जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो ये दोनों जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न देख लीजिए आप कि पालघाट किनके मध्य स्थित है? नीलगिरी और अन्नामलाई के बीच में पालघाट स्थित है। हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है बारला, पाचला और सिपकिला, ये तीनों कहाँ हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं तो अगला प्रश्न है आपका, अगला है हिमालय पार की नदियां हैं, तो ब्रह्मपुत्र, सिंधु और सतलज तीनों क्या है? हिमालय पार की नदियां हैं। नेक्स्ट है भारत की बृहत्तम नदी कौन सी है? तो भारत में सबसे जो विस्तारित नदी है वो गंगा है। गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो इसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? तो ये मेघना के नाम से जानी जाती है। अगला प्रश्न है सुंदरबन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो ये गंगा ब्रह्मपुत्र नदी मिलकर सुंदरबन की डेल्टा को क्या करती है? बनाती है। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थल क्रम से स्थित है, तो ये उत्तराखंड तथा तिब्बत में स्थित है। नेक्स्ट है तिब्बत में बहने वाली नदी सांगपो किस राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है? अरुणाचल प्रदेश से होकर भारत में प्रवेश करती है। अगला है विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाली नदी कौन सी है? तो वो आपका ब्रह्मपुत्र नदी है। कौन सी है? ब्रह्मपुत्र नदी। नेक्स्ट है कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो ये बेतवा नदी है। किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। नदियों में से कौन सी एक विनाशक नदी कहलाती है? तो कोसी नदी को विनाशक नदी की संज्ञा दी गई है। कौन नदी बंगाल का शोक कहलाती है? तो दामोदर नदी बंगाल का शोक कहलाती है। कौन सी नदी प्रारंभ में अरुण नदी के नाम से जानी जाती थी? तो कोसी नदी का नाम प्रारंभ में क्या था? अरुण नदी था। अगला प्रश्न है किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? तो महानदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंदौर के समीप स्थित जन जनापाव पहाड़ी इसका स्रोत है, तो चंबल नदी का स्रोत है। नेक्स्ट है कौन सी नदी भेड़ा घाट के समीप कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण करती है? तो नर्मदा नदी कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण करती है। अगला है कौन सी नदी ज्वार नदमुख का निर्माण करती है? तो नर्मदा नदी ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। अगला है महानदी नर्मदा तथा सोन नदियाँ कहाँ से निकलती है? तो ये अमरकंटक पहाड़ी से क्या होती है? निकलती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं तो आप देख लीजिए दक्षिण भारत को पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में बांटती है? तो ये नर्मदा नदी है। नेक्स्ट है दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये गोदावरी नदी सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट है किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? तो गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है, तो त्र्यंबकम गांव गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है। नेक्स्ट है कावेरी नदी का उद्गम स्थल, तो ब्रह्मगिरी पहाड़ी कावेरी नदी का उद्गम स्थल है। नेक्स्ट है कावेरी नदी जल विवाद मुख्यतः किन दो राज्यों के मध्य है? तो कर्नाटक तथा तमिलनाडु के बीच में कावेरी नदी जल विवाद है। अगला है, किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो कावेरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। नेक्स्ट है, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल किसके समीप है? तो ये महाबलेश्वर के समीप है। अगला है, पंचगंगा तथा दूधगंगा किसकी सहायक नदी है? तो पंचगंगा तथा दूधगंगा क्या है? कृष्णा नदी की सहायक नदी है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, इंडो ब्रह्मा है। तो इंडो ब्रह्मा एक पौराणिक नदी का नाम है। क्या नाम है? किसका नाम है? पौराणिक नदी का। अगला है, दामोदर नदी निकलती है। दामोदर नदी छोटा नागपुर पठार से क्या होती है? निकलती है। अगला है, विश्व का बृहत्तम डेल्टा निर्मित होता है। विश्व का बृहत्तम डेल्टा गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा निर्मित होता है। अगला प्रश्न है, मानस किस नदी की उपनदी है? तो मानस ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी है। अगला प्रश्न है, सोन और नर्मदा नदी निकलती है। तो सोन और नर्मदा नदी अमरकंटक पहाड़ी से क्या होती है? निकलती है। अगला है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी आपका गोदावरी नदी है। कौन सी है? गोदावरी नदी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग भारत के किस राज्य में बहता है? तो नर्मदा नदी का अधिकांश भाग मध्य प्रदेश राज्य में बहता है। किस राज्य में? मध्य प्रदेश राज्य में। भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियां हैं। तो भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियां कावेरी, गंगा और महानदी है। कौन सी है? कावेरी, गंगा और महानदी। अगला प्रश्न है, कहाँ भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा बन जाती है? तो भागीरथी और अलकनंदा बन मिलकर देवप्रयाग में गंगा बन जाती है। अगला प्रश्न है, सिंधु नदी का उद्गम स्थल है। तो सिंधु नदी का उद्गम स्थल मानसरोवर झील है। याद रखिएगा, कहाँ है? मानसरोवर झील है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे ऊंची नदी बांध कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंची नदी बांध है टिहरी बांध। कौन सी है? टिहरी बांध। भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो भारत में सबसे लंबा बांध है हीराकुंड बांध। कौन सा है? हीराकुंड बांध। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। टिहरी बांध किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? तो टिहरी बांध भागीरथी व भिलांगना नदी के संगम पर स्थित है। अगला प्रश्न है, चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? तो चिल्का झील ओडिशा राज्य में स्थित है। किस राज्य में? ओडिशा राज्य में। अगला प्रश्न है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो हीराकुंड बांध ओडिशा राज्य में स्थित है। किस राज्य में स्थित है? ओडिशा राज्य में।
अगला प्रश्न है, रानी लक्ष्मी बाँध अवस्थित है। तो रानी लक्ष्मी बाँध अवस्थित है बेतवा नदी पर। कहाँ पर अवस्थित है? बेतवा नदी पर। अगला प्रश्न, मेट्टूर बाँध अवस्थित है। तो मेट्टूर बाँध तमिलनाडु में अवस्थित है। नेक्स्ट है, कोयना बाँध अवस्थित है। तो कोयना बाँध महाराष्ट्र राज्य में अवस्थित है। अगला प्रश्न है, अलमाटी बाँध किस नदी पर स्थित है? तो अलमाटी बाँध कृष्णा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है, हीराकुंड बाँध किस नदी पर स्थित है? तो हीराकुंड बाँध महानदी पर स्थित है, जिसे उड़ीसा का शोक कहा जाता है। थीन बाँध किस नदी पर बनाया गया है? तो थीन बाँध रावी नदी पर बनाया गया है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, गांधीनगर, जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर बाँध किस नदी पर निर्मित है? तो यह चंबल नदी पर निर्मित है। किस नदी पर? चंबल नदी पर। अगला प्रश्न है, मैराथन। अगला प्रश्न है, मैथान बाल पहाड़ी एवं तिलैया बाँध किस नदी पर बनाया गया है? तो ये बनाया गया है बराकर नदी पर। किस नदी पर? बराकर नदी पर। अगला प्रश्न, मेट्टूर बाँध किस नदी पर बनाया गया है? तो मेट्टूर बाँध बांधा गया है कावेरी नदी पर। किस नदी पर? याद रखिएगा, कावेरी नदी पर। अगला प्रश्न है, अलमाटी बाँध किस नदी और राज्य में बनाया गया है? तो अलमाटी बाँध कृष्णा नदी पर कर्नाटक राज्य में बनाया गया है। कहां पर? कर्नाटक राज्य में। अगला प्रश्न है, नागार्जुन सागर बाँध भारत के किस राज्य में स्थित है? तो नागार्जुन सागर बाँध आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। किस राज्य में? आंध्र प्रदेश राज्य में। अगला प्रश्न है, उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? तो लोकटक झील काफी फेमस है, ये मणिपुर में स्थित है। कहाँ स्थित है? मणिपुर में स्थित है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है आपका बुलर झील। कौन सी है? बुलर झील। अगला है, उमियम झील किस राज्य में स्थित है? तो उमियम झील मेघालय राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध लैगून झील चिल्का किस राज्य में स्थित है? तो चिल्का ओडिशा राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, भारत में ताजे जल की सबसे बड़ी झील बूलर किस राज्य में स्थित है? तो बूलर जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? तो लोनार झील महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। लोनार झील महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, विश्व प्रसिद्ध खारे जल की झील सांभर किस राज्य में स्थित है? तो सांभर राजस्थान में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में।
नेक्स्ट, वेम्बनाड झील किस राज्य में स्थित है? तो वेम्बनाड झील आपका केरल राज्य में स्थित है। कहाँ पर? केरल राज्य में। कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? तो कोलेरू झील आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। अगला है जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर, गांधी सागर जलाशय किस नदी पर स्थित है? तो ये आपका चंबल नदी पर, ये तीनों किस पर स्थित है? चंबल नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न, हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के बीच कौन सी झील स्थित है? तो हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के बीच हुसैन सागर झील स्थित है। कौन सी? हुसैन सागर झील। भारत की प्रसिद्ध लैगून झील है, तो भारत की प्रसिद्ध लैगून झील है चिल्का झील, याद रखिएगा चिल्का झील। नागिन झील किस राज्य में स्थित है? तो नागिन झील जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। किस राज्य में? जम्मू कश्मीर राज्य में। कौन सी झील भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? तो भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है अष्टमुदी। कौन सी है? अष्टमुदी। नेक्स्ट है भारत में विशालतम लैगून कौन है? तो भारत में विशालतम लैगून है चिल्का लैगून। कौन सी है? चिल्का लैगून। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात है आपका जोग जलप्रपात। कौन सा है? जोग जलप्रपात। अगला है विश्वविख्यात जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है आपका कर्नाटक राज्य में। किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक राज्य में। अगला प्रश्न है, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात का नया नाम क्या है? इसका नया नाम है महात्मा गांधी जलप्रपात। क्या नाम है फ्रेंड्स? महात्मा गांधी जलप्रपात। जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो जोग जलप्रपात शरावती नदी पर स्थित है। याद रखिएगा, किस नदी पर? शरावती नदी पर। धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो नर्मदा नदी पर स्थित है आपका धुआंधार जलप्रपात। अगला है कपिल धारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो कपिल धारा जलप्रपात नर्मदा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है गोकक गोकक जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो गोकक जलप्रपात गोकक नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है हुंडरू जलप्रपात निर्मित है, तो हुंडरू जलप्रपात स्वर्ण रेखा नदी पर निर्मित है। नेक्स्ट है भारत में किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? तो ये चित्रकूट जलप्रपात जाना जाता है। कौन सा? चित्रकूट जलप्रपात।
अगला प्रश्न देख लीजिए आप, एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडरू किस जगह के पास है? तो ये है आपका रांची के पास। कहाँ पर है? हुंडरू जलप्रपात झारखंड राज्य में पड़ता है, जो रांची के पास स्थित है। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पाद प्लांट कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है जोग प्रपात पर। कहाँ पर स्थित है? जोग प्रपात पर। अगला प्रश्न, गोकक प्रपात किस जिले में स्थित है? तो गोकक प्रपात बेलगांव में स्थित है। कहाँ पे? बेलगांव में। नेक्स्ट है, काकोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? तो काकोलत जलप्रपात बिहार के नवादा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। सशस्त्र धारा सहस्त्र धारा जलप्रपात स्थित है, तो सहस्त्र धारा जलप्रपात देहरादून में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? देहरादून में स्थित है। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला है, नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? तो नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में आपका पायकारा जलप्रपात स्थित है। कौन सा? पायकारा जलप्रपात। अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो ये आपका दामोदर नदी पर किया गया है। किस नदी पर किया गया है फ्रेंड्स? दामोदर नदी पर। भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो ये अब है वर्तमान में भाखड़ा नांगल परियोजना, जो भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है, याद रखिएगा। अगला है, पराम्बिकुलम अलियार परियोजना किन राज्यों के सम्मिलित परियोजना है? तो ये केरल एवं तमिलनाडु का सम्मिलित परियोजना को क्या कहा जाता है? पराम्बिकुलम अलियार परियोजना। अगला प्रश्न, मचकुंड परियोजना किन दो राज्यों के सम्मिलित परियोजना है? तो ये ओडिशा एवं आंध्र प्रदेश की सम्मिलित परियोजना को मंच मचकुंड परियोजना कहते हैं। अगला प्रश्न है, मयूराक्षी परियोजना से भारत के कौन से दो राज्य लाभान्वित हो रहे हैं? तो मयूराक्षी परियोजना से पश्चिम बंगाल एवं झारखंड क्या हो रहे हैं? लाभान्वित हो रहे हैं। अगला प्रश्न है, आंध्र प्रदेश एवं उड़ीसा की सम्मिलित परियोजना है। तो आंध्र प्रदेश एवं उड़ीसा की सम्मिलित परियोजना मचकुंड परियोजना है। कौन सी? मचकुंड परियोजना। अगला प्रश्न है, उकाई परियोजना स्थित है। तो उकाई परियोजना गुजरात में ताप्ती नदी पर क्या है? स्थित है, गुजरात में ताप्ती नदी पर। अगला प्रश्न है, कौन सी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण टेंसी नदी घाटी परियोजना के आधार पर किया गया है? तो ये किया गया है दामोदर घाटी परियोजना। कौन सी है? दामोदर घाटी परियोजना।
अगला प्रश्न है, पेरियार झील विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका केरल राज्य में स्थित है। किस राज्य में स्थित है? केरल राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? यह भी आपका केरल में स्थित है। अगला है, सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। किसमें? जम्मू कश्मीर राज्य में। नेक्स्ट है, बाणसागर परियोजना से लाभान्वित राज्य है। तो बाणसागर परियोजना से लाभान्वित राज्य है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार। अगला प्रश्न है, लोकटक शक्ति परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो लोकटक शक्ति परियोजना मणिपुर राज्य में स्थित है। किसमें? मणिपुर राज्य में। नेक्स्ट है, रिहंद बांध परियोजना से किन राज्यों की सिंचाई होती है? तो यह उत्तर प्रदेश और बिहार की इससे क्या होती है? सिंचाई होती है। अगला प्रश्न है, तुलबुल परियोजना किस नदी से संबंधित है? तुलबुल परियोजना झेलम नदी से संबंधित है। किससे संबंधित है? झेलम नदी से संबंधित है। अगला जो प्रश्न है, भाखड़ा नागल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो भाखड़ा नागल परियोजना आपका सतलज नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है आपका सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित राज्य है। तो सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित राज्य आपका कौन सा है? राजस्थान और मध्य प्रदेश है। राजस्थान और मध्य प्रदेश। अगला है सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित राज्य है राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात एवं महाराष्ट्र। नेक्स्ट है दामोदर नदी घाटी परियोजना से लाभान्वित राज्य है। तो ये आपका पश्चिम बंगाल एवं झारखंड, याद रखिएगा पश्चिम बंगाल एवं झारखंड। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, दामोदर नदी घाटी परियोजना से लाभान्वित राज्य कौन सा है? तो वो पश्चिम बंगाल एवं झारखंड हो गया। तमिलनाडु एवं केरल के संयुक्त नदी घाटी परियोजना है, ये दोनों का जो संयुक्त नदी घाटी परियोजना है वो है पराम्बिकुलम अलियार परियोजना, है ना। जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? जायकवाड़ी परियोजना गोदावरी नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना स्थित है, तो ये आपका जोग प्रपात पर स्थित है। नेक्स्ट है कोयना परियोजना किस राज्य की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है? तो ये महाराष्ट्र की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला है नाथपक नाथपा झाकरी परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न है नाथपा झाकरी परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये आपका सतलज नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है भाखड़ा नागल एवं संयुक्त परियोजना है, तो ये हरियाणा एवं पंजाब राजस्थान का संयुक्त परियोजना है। अगला है गिरना परियोजना कहाँ स्थित है? तो गिरना परियोजना महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट है हीराकुंड परियोजना किस नदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करता है? ये महानदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करता है। किसके? महानदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करता है। अगला प्रश्न, हीराकुंड परियोजना किस राज्य में है? तो ये आपका उड़ीसा राज्य में। किस राज्य में है? उड़ीसा राज्य में। अगला है, कर्नाटक में स्थित बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है, तो ये आपका तुंगभद्रा है। कौन सा है? तुंगभद्रा। अगला है, हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो हिडकल परियोजना घाट प्रभा नदी पर स्थित है। किस पे? घाट प्रभा नदी पे। अगला है, काकरापारा परियोजना किस नदी से संबंधित है? ये आपका ताप्ती नदी से रिलेटेड है। किससे? ताप्ती नदी से। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है, तो ये बेतवा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है, इडुक्की जल परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका केरल राज्य में स्थित है। किस राज्य में? केरल राज्य में। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला है, नागार्जुन सागर परियोजना जिस नदी पर स्थित है वो है कौन सा? कृष्णा नदी। नेक्स्ट है, गंडक परियोजना किन दो राज्यों के संयुक्त जलधारा है? तो गंडक परियोजना बिहार की संयुक्त क्या है? जलधारा है। अगले प्रश्न, अगला प्रश्न है, नाथपा झाकरी परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, नाथपा झाकरी परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो ये आपका सतलज नदी पर निर्मित है। भाखड़ा नांगल एक संयुक्त परियोजना है, तो हरियाणा, पंजाब, राजस्थान का संयुक्त परियोजना भाखड़ा नांगल परियोजना है। अगला है, गिरना परियोजना कहाँ स्थित है? यह महाराष्ट्र में स्थित है। हीराकुंड परियोजना किस नदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करता है? तो ये महानदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करता है। अगला प्रश्न है, हीराकुंड परियोजना किस राज्य में है? तो ये उड़ीसा राज्य में है। कर्नाटक में स्थित बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है, ये आपका तुंगभद्रा है। कौन सा है? तुंगभद्रा। नेक्स्ट है, हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है? ये घाट प्रभा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है, काकरापारा परियोजना किस नदी से संबंधित है? ये ताप्ती नदी से संबंधित है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है, तो ये बेतवा नदी पर निर्मित है। अगला प्रश्न है आपका, इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? यह केरल राज्य में स्थित है। नागार्जुन सागर परियोजना जिस नदी पर स्थित है वह कृष्णा नदी है। गंडक परियोजना किन दो राज्यों की संयुक्त जलधारा है? तो ये आपका परियोजना है, तो ये बिहार और उत्तर प्रदेश का परियोजना है। अगला है, तपोवन एवं विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना कहाँ अवस्थित है? तो ये उत्तराखंड में अवस्थित है। नेक्स्ट है, टिहरी टिहरी पनबिजली कॉम्प्लेक्स किस नदी पर अवस्थित है? ये भागीरथी नदी पर अवस्थित है। नेक्स्ट, ओंकेश्वर परियोजना किस नदी पर है? तो ये आपका नर्मदा नदी पर स्थित है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारतीय मानसून का वर्णन सबसे पहले किस अरब विद्वान द्वारा किया गया था? ये सबसे पहले अल मसूदी ने किया था। किसने? अल मसूदी ने। भारत की जलवायु की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? तो इसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है पवनों की दिशा में परिवर्तन। क्या है? पवनों की दिशा में परिवर्तन। तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा अधिकांश जिन कारणों से होती है वह है तो वह है उत्तर पूर्वी मानसून। कौन सी है? उत्तर पूर्वी मानसून। देश के किस भाग में मानसून के अरब सागर एवं बंगाल की खाड़ी दोनों शाखाओं से वर्षा होती है? तो ये आपका है पंजाब। कौन सा है? पंजाब है। अगला प्रश्न है, असम, पश्चिम बंगाल तथा उड़ीसा राज्यों में मानसून पूर्व आने वाली त्वरित झंझाएं किस नाम से जानी जाती है? तो ये नॉर्वेस्टर्स के नाम से जानी जाती है। अगला प्रश्न है, भारत के कोरोमंडल तट सर्वाधिक वर्षा होती है। ये अक्टूबर नवंबर में सर्वाधिक वर्षा होती है। नेक्स्ट है, भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा का क्या कारण है? इसका कारण है पश्चिमी विक्षोभ। क्या कारण है? पश्चिमी विक्षोभ। नेक्स्ट है, भारतवर्ष में सर्वाधिक वर्षा क्षेत्र में होती है। ये पश्चिमी घाट, हिमालय क्षेत्र तथा मेघालय में होती है। नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान कौन सा है? तो ये आपका मासिन राम है। कौन सा है? मासिन राम। अगला प्रश्न है, मावसिन राम और चेरापूंजी अधिका अधिक वर्षा होती है क्योंकि यहाँ की पहाड़ियाँ किप की आकृति की है। किसकी आकृति है? किप की आकृति की। दिल्ली में अधिक वार्षिक तापांतरण का कारण है समुद्र से अधिक दूरी, है ना। भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? तो राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में। नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर में होने वाली शीतकालीन वर्षा का क्या कारण है? तो इसका कारण है पश्चिमी विक्षोभ। क्या कारण है? पश्चिमी विक्षोभ। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला है, यदि भारत में कर्क रेखा के स्थान पर विषुवत रेखा होती तो यहाँ की जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता? यहाँ पर अधिक ताप एवं अधिक वर्षा होती, दोनों प्रभाव पड़ता। भारत का अधिकांश भाग कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, पर इसे एक उष्णकटिबंधीय देश कहते हैं क्योंकि देश की जलवायु का निर्धारण उष्णकटिबंधीय मानसून से होता है, है ना। यही कारण है कि भारत को उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहा जाता है। नेक्स्ट है, पुणे में मुंबई से कम वर्षा होती है क्योंकि यहाँ यह वृष्टि छाया में पड़ता है। किसमें छाया में पड़ता है? वृष्टि छाया में। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, मानसूनी जलवायु की प्रमुख विशेषता है वायु की दिशा में मौसमी परिवर्तन। क्या होता है? वायु की दिशा में मौसमी परिवर्तन। भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीतकाल में वर्षा होती है, किससे? तो पश्चिमी विक्षोभों से। किससे होती है? पश्चिमी विक्षोभों से। अगला है, भारत के उत्तरी मैदानों में शीतकाल में वर्षा होती है, ये भी होती है पश्चिमी विक्षोभों से। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। चेन्नई में जाड़ों में वर्षा होती है उत्तर पूर्वी मानसून से। आम्र वर्षा क्या है? तो बिहार एवं बंगाल में मार्च एवं अप्रैल में होने वाली वर्षा को क्या कहते हैं? आम्र वर्षा कहते हैं, क्योंकि इस टाइम आम का फल आ जाता है। अक्टूबर में गर्मी का प्रमुख कारण क्या है? तो अक्टूबर में गर्मी का प्रमुख कारण है उच्च आर्द्रता साथ संबद्ध उच्च तापमान। नेक्स्ट है, अगला प्रश्न है, मानसून किस भाषा का शब्द है? तो मानसून अरबी भाषा का शब्द है। उत्तर पूर्वी मानसून के सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है आपका तमिलनाडु। कौन सा है? तमिलनाडु। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार पर्यावरण की दृष्टि से देश के कम से कम कितने प्रतिशत क्षेत्र पर वनों का आवरण आवश्यक है? तो ये थर्टी थ्री परसेंट। कितने percent? Thirty three percent. Next है, केंद्र सरकार द्वारा नई वन नीति की घोषणा किस वर्ष की गई थी? तो 1988 में की गई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय स्थित है। इसका मुख्यालय आपका देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट है, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ये आपका देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान नेरी कहाँ स्थित है? तो नेरी नागपुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? नागपुर में स्थित है। अगला है, भारत में वृक्षारोपण उत्सव जिससे वन महोत्सव के नाम से जाना जाता है के जन्मदाता कौन है? इसका जन्मदाता है के एम मुंशी। कौन है? के एम मुंशी। नेक्स्ट है, भारत में वनों की ताजा स्थिति के संबंध में रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो ये आपका भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग जारी करता है, जो देहरादून में स्थित है। देहरादून स्थित फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा कितने वर्षों के अंतराल पर वन संबंधी रिपोर्ट जारी किए जाते हैं? ये दो वर्षों के अंतराल पर किए जाते हैं। अगला है, वन रोपण प्रक्रिया है, तो पेड़ लगाने की प्रक्रिया है। अगला है, देश में सर्वाधिक वन क्षेत्र किस राज्य में है? तो ये आपका मध्य प्रदेश में है। किस राज्य में है? आपका मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखने के लिए न्यूनतम वन आवरण अनिवार्य है। तो ये आपका 33% अनिवार्य है। अगला है, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना 1981 में की गई थी। अगला है, वनों की सुरक्षा के लिए स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात सर्वप्रथम किस वर्ष सरकार द्वारा वन नीति की घोषणा की गई? तो उन्नीस सौ बावन में वन नीति की घोषणा की गई। नेक्स्ट है, वृक्षाच्छादित क्षेत्र सर्वाधिक पूर्वी दक्कन में है। कहाँ पे है? पूर्वी दक्कन में। नेक्स्ट है, नीलगिरी पहाड़ियों में पेड़ की सामान्य जाति है, तो टोक, टोंक या सागौन। कौन सा है? टोंक या सागौन। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारत में मैंग्रोव वनस्पति मुख्यतः पाई जाती है, तो ये आपका सुंदरबन क्षेत्र में क्या होती है? ये पाई जाती है। अगला प्रश्न है, देश के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो उष्णार्द्र पतझड़पन है ना, इंडिया में सबसे ज़्यादा पतझड़पन पाई जाती है। देश के 100 से 200 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले भागों में किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है?
ये उष्णार्ध पतझड़ वन पाई जाती है। नेक्स्ट है, भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य है, ये आपका कर्नाटक राज्य है। कौन सा? कर्नाटक राज्य है। अगला प्रश्न है, 50 सेंटीमीटर से कम औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र में सामान्यतः किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो ये आपका मरुस्थलीय वन पाए जाते हैं। किस प्रकार का? मरुस्थलीय वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, भारत के किस भौगोलिक प्रदेश में उष्णकटिबंधीय से लेकर अल्पाइन प्रकार की वन वनस्पति मिलती है? तो ये उत्तर की हिमालय पर्वतीय प्रदेश में मिलती है। नेक्स्ट है, दलदली अथवा ज्वार भाटा क्षेत्रों में पाए जाने वाले वन को क्या कहा जाता है? इसे मैंग्रोव वन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैंग्रोव वन। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यावसायिक वन है, यह आपका उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार वन है। नेक्स्ट है, भारत में मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में पाया जाता है? ये पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। किस राज्य में पाया जाता है? पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट है, भारत में प्रमुख वनस्पति कौन सी है? वो आपका पतझड़ वन है। कौन सी है? पतझड़ वन। भारत में चंदन की लकड़ी के वन सबसे अधिक कहाँ पाए जाते हैं? सबसे अधिक नीलगिरी पहाड़ियों में ये पाया जाता है। जो वन चक्रवातों के अवरोधों का कार्य करते हैं वे वन कौन से हैं? वो है मैंग्रोव वन। कौन से है? मैंग्रोव वन। नेक्स्ट है, साइलेंट वैली के चर्चित होने का कारण है, इसका कारण है जैव विविधता एवं सदाबहार वन का संरक्षण। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है, उत्तराखंड फूलों की घाटी स्थित है, तो फूलों की घाटी उत्तराखंड में स्थित है। शांत घाटी, शांत घाटी केरल में स्थित है, याद रखिएगा शांत घाटी आपका कहाँ पर स्थित है? केरल में स्थित है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए, भारत में मैंग्रोव वनस्पति वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में पाया जाता है? इसका सर्वाधिक विस्तार पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। भारत में प्रमुख वनस्पति कौन सी है? ये आपका पतझड़ वन है। कौन सी है? पतझड़ वन। भारत में चंदन की लकड़ी के वन सबसे अधिक कहाँ पाए जाते हैं? ये आपका नीलगिरी पहाड़ियों में सबसे अधिक चंदन की लकड़ी का वन पाए जाते हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो वन चक्रवातों के अवरोधों का कार्य करते हैं वे वन कौन से हैं? वो मैंग्रोव वन है। कौन है? मैंग्रोव वन। साइलेंट वैली के चर्चित होने का कारण है जैव विविधता एवं सदाबहार वन का संरक्षण। नेक्स्ट है, फूलों की घाटी उत्तराखंड में, शांत अवस्थित शांत घाटी केरल में, पश्चिमी घाट पर पाई जाने वाली वनस्पति का प्रकार है सदा हरित। कौन सी है? सदा हरित। अगला प्रश्न है, उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन पाए जाते हैं, तो ये प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र में पाए जाते हैं। अगला है, गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टाई क्षेत्रों में किस वृक्ष की अधिकता के कारण इसे सुंदर वन कहा जाता है? सुंदरी वृक्ष की अधिकता के कारण इसे क्या कहा जाता है? सुंदर वन कहा जाता है।
अगला प्रश्न है, देश के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? देश के सर्वाधिक क्षेत्र पर उष्णार्ध पतझड़ वन पाए जाते हैं। देश के 100 से 200 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले भागों में किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है? तो इसमें आपका उष्णार्ध पतझड़ वनस्पति पाई जाती है। भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य है तो आपका एक कर्नाटक है। 50 सेंटीमीटर से कम औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों में सामान्यतः किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो यहाँ पे मरुस्थलीय वन पाए जाते हैं। कौन सा वन पाए जाते हैं? मरुस्थलीय। नेक्स्ट है, भारत के किस भौगोलिक प्रदेश में उष्णकटिबंधीय से लेकर अल्पाइन प्रकार की वनस्पति पाई जाती है? तो ये आपका उत्तर का हिमालय पर्वतीय प्रदेश में पाई जाती है। नेक्स्ट है, दलदली अथवा ज्वार भाटा क्षेत्रों में पाए जाने वाले वन को क्या कहा जाता है? इसे मैंग्रोव वन कहा जाता है। अगला प्रश्न, भारत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यावसायिक वन है तो ये आपका है उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार वन। नेक्स्ट है, भारत में मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में पाया जाता है? ये आपका पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। किस राज्य में? पश्चिम बंगाल में। अगला प्रश्न की तरफ चलते हैं, भारत में प्रमुख वनस्पति कौन सी है? तो है आपका पतझड़। कौन सी है? पतझड़। भारत में चंदन की लकड़ी के वन सबसे अधिक कहाँ पाए जाते हैं? ये आपका नीलगिरी पहाड़ियों में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, जो वन चक्रवातों के अवरोधों का कार्य करते हैं वे कौन से हैं? वे आपके हैं मैंग्रोव वन। कौन से हैं? मैंग्रोव वन। अगला है, साइलेंट वैली के चर्चित होने का क्या कारण है? जैव विविधता एवं सदाबहार वन का संरक्षण। नेक्स्ट, अगले प्रश्न की तरफ चलते, भारत में मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में पाया जाता है? तो ये पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। भारत में प्रमुख वनस्पति कौन सी है? तो ये पतझड़ है। भारत में चंदन की लकड़ी। अगला प्रश्न है, भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? तो ये जलोढ़ मिट्टी का, सबसे ज्यादा किस पर? जलोढ़ मिट्टी का। तटीय मैदानों और उत्तर भारत के मैदानों में उत्कृष्ट मृदा कौन सी है? तो ये जलोढ़ मृदा है। नवीन जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इसे खादर के नाम से जाना जाता है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसे बांगर के नाम से जाना जाता है। भारत के उत्तरी मैदान की मृदा सामान्यतः कैसी बनी है? तो तलोचप बनी है। कौन है? तलोचन। गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है, तो इसे बांगर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बांगर। अगला प्रश्न है, भारत में समस्त स्थल भाग पर का कितना प्रतिशत जलोढ़ मिट्टी से ढका है? तो ये चौबीस परसेंट। कितना परसेंट? चौबीस परसेंट। जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कणों और चीका की मात्रा लगभग बराबर होती है तो उसे क्या नाम दिया जाता है? तो उसे दोमट नाम दिया जाता है। क्या नाम दिया जाता है? दोमट। नेक्स्ट है, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी होती है, तो ये काली मिट्टी होती है। कौन सी? काली मिट्टी। लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? तो काली मिट्टी का निर्माण होता है। रेगुर मृदा किसकी कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? ये कपास की कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। नेक्स्ट है, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है? तो काली मिट्टी में। किसमें? काली मिट्टी में। भारत में काली कपासी मिट्टी को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है? ये रेगुर। कौन सा है? रेगुर। भारत में लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार पाया जाता है तो आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु में। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु में। तमिलनाडु में दो तिहाई क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? ये लाल मिट्टी का। किसका? लाल मिट्टी का। अगला प्रश्न है, लेटेराइट मिट्टी महत्वपूर्ण रूप से पाई जाती है। लेटेराइट मिट्टी मालाबार तटीय क्षेत्रों में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? काली मिट्टी का निर्माण लावा के प्रवाह से होता है। नेक्स्ट है, रेगुर मृदा किसकी कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? ये आपका कपास की कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। नेक्स्ट है, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है? तो काली मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारत में काली कपासी मिट्टी को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है? तो यह रेगुर। कौन सी है? रेगुर। भारत में लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार पाया जाता है तो ये आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु में। नेक्स्ट है, तमिलनाडु के दो तिहाई क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? तो लाल मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। किसका विस्तार? लाल मिट्टी का। नेक्स्ट है, लेटेराइट मिट्टी महत्वपूर्ण रूप से पाई जाती है तो ये मालाबार तटीय क्षेत्र में पाई जाती है। नेक्स्ट है, किस मिट्टी में लोहे और एल्युमिनियम की ग्रंथियां पाई जाती है? तो लेटेराइट मिट्टी में। किस मिट्टी में? लेटेराइट मिट्टी में। नेक्स्ट है, लेटेराइट मिट्टी की सामान्यतः अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। इस मिट्टी में मुख्यतः मोटे अनाज की खेती की जाती है। इस मिट्टी में चाय की भी कृषि होती है, है ना। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है, धान की खेती के लिए सर्वाधिक आदर्श मृदा कौन सी है? ये आपका जलोढ़ मृदा है। कौन सी है? जलोढ़ मिट्टी में सबसे अधिक धान की खेती होती है। नेक्स्ट, मृदा अपरदन रोका जा सकता है तो वन रोपण द्वारा मृदा अपरदन को क्या किया जा सकता है? रोका जा सकता है। रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम है काली मिट्टी। क्या नाम है? काली मिट्टी। रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा है तो ये है सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में। कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य है तो ये पश्चिम बंगाल है। कौन है? पश्चिम बंगाल। भारत में अधिकतम कृषि योग्य क्षेत्र घेरने वाली फसल है तो वो है धान। उस खाद्य फसल का नाम बताइए जो भारत में सबसे अधिक उपज होता है तो वो चावल है। भारत में हरित क्रांति किस मामले में सर्वाधिक सफल रही? तो गेहूं के और चावल के मामले में, है ना। पहले नंबर पर गेहूं रहा, सेकंड नंबर पर आपका चावल रहा। अगला प्रश्न, हरित क्रांति का अर्थ है कृषि के आधुनिक विधियों का उपयोग कर प्रति एकड़ फसल की उपज बढ़ाना। किस राज्य को भारत का धान्य भंडार के रूप में जाना जाता है? तो धान्य भंडार के रूप में पंजाब को जाना जाता है। किसे? पंजाब को। भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक राज्य है आपका कौन सा है? गुजरात है। कौन सा है? गुजरात। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक राज्य है तो ये मध्य प्रदेश है। काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है केरल। नेक्स्ट है, सबसे अधिक मात्रा में केसर मिलता कहाँ पर है? तो जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट है, भारत में बृहत्तम पैमाने पर जूट की खेती किस नदी पर की जाती है? ये हुगली नदी पर की जाती है। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है? ये दार्जिलिंग में पैदा होती है। कहाँ पैदा होती है? दार्जिलिंग में पैदा होती है। अगला प्रश्न, भारत में सबसे ज़्यादा चाय किस राज्य में पैदा होती है? असम में पैदा होती है। भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये उत्तर प्रदेश है। भारत में प्राकृतिक रबर का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? ये केरल में होता है। प्राकृतिक रबर के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो आपका इसका भारत का विश्व में चौथा स्थान है। नेक्स्ट, अगला है, तंबाकू उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो तीसरा स्थान है। नीली क्रांति किससे संबंधित है? ये मत्स्य उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट है, दूध उत्पादन भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो ये प्रथम स्थान पर है। भारत में दूध उत्पादन में अग्रणी राज्य है ये आपका उत्तर प्रदेश है। कौन है? उत्तर प्रदेश। ऑपरेशन फ्लड का संबंध है दूध उत्पादन से। नेक्स्ट है, भारत में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ था? तो 1970 में हुआ था। कब हुआ था? 1970 में। अगला प्रश्न है, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो दूध उत्पादन से। किससे? दूध उत्पादन से। भारत में श्वेत क्रांति के जनक माने जाते हैं doctor V Kurien, doctor V Kurien. गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है? झींगा उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट है, खरीफ क्रांति, खरीफ की फसल काटी जाती है तो नवंबर के प्रारंभ में। अगला है, गोल क्रांति का संबंध किससे है? तो आलू उत्पादन से आपका गोल क्रांति का संबंध है। अगला प्रश्न है, जूट सबसे अधिक कहाँ होता है? तो बंगाल के डेल्टाई क्षेत्रों में। नीलगिरी पहाड़ी के क्षेत्रों में किसकी खेती की जाती है? तो कॉफी की ज़्यादा खेती की जाती है। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत में सर्वाधिक चाय उत्पादित करने वाला राज्य है तो वो आपका तमिलनाडु है। भारतीय दलहन शोध संस्थान स्थित है, ये कानपुर में स्थित है। पीली क्रांति किसके उत्पादन से संबंध है? तो ये तिलहन के उत्पादन से संबंधित है। भारत का राष्ट्रीय फल है तो ये भारत का राष्ट्रीय फल आपका कौन सा है? आम है। कौन सा है? आम है। भारतीय सब्जी शोध संस्थान है तो ये आपका वाराणसी में स्थित है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, भारत में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो ये तापीय है ना। चेन्नई के समीप कलपक्कम नामक स्थान पर किसकी स्थापना की गई है? तो नाभिकीय ऊर्जा की स्थापना, संयंत्र की स्थापना की गई है। अगला प्रश्न है, काकरापारा परमाणु शक्ति केंद्र किस राज्य में स्थित है? ये गुजरात राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, कैगा में होता है, कैगा में नाभिकीय ऊर्जा उत्पादन है। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र है तो ये तारापुर महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ पर? तारापुर महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न है, भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण बिजली संयंत्र किस राज्य में है? तो ये हिमाचल प्रदेश में है। अगला है, तालचर एवं इन्नौर उल्लेखनीय है, यह है तापीय शक्ति संयंत्रों के लिए उल्लेखनीय है। भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन सा है? तो कावेरी नदी पर शिव समुद्रम जल परियोजना, याद रखिए शिव समुद्रम परियोजना। नेक्स्ट है, चूखा जल विद्युत परियोजना जो कि भारत एवं भूटान की संयुक्त परियोजना है, किस नदी पर स्थित है? तो ये बांगुची नदी पर स्थित है। किस नदी पर? बांगुची नदी पर। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना स्थित है, तो महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना कर्नाटक में शरावती नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है, दुलहस्ती जल विद्युत परियोजना स्थित है। दुलहस्ती जल विद्युत परियोजना जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है, लोकटक शक्ति परियोजना किस राज्य में स्थित है? ये आपका मणिपुर में स्थित है। अगला है, पवन ऊर्जा के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का विश्व में पांचवा स्थान है। कौन सा स्थान है? पांचवा स्थान है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारत में प्रथम जल विद्युत केंद्र की स्थापना उन्नीस सौ संतानवे, अठारह सौ संतानवे में कहाँ की गई थी? तो दार्जिलिंग में की गई थी। कहाँ पर? दार्जिलिंग। एशिया की पहली भूमिगत जल विद्युत परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। किस राज्य में स्थित है? आपका हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना स्थित है कर्नाटक में शरावती नदी पर। दुलहस्ती जल विद्युत परियोजना स्थित है तो जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी पर। लोकटक जल शक्ति परियोजना स्थित है मणिपुर में। पवन ऊर्जा उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो पांचवा स्थान है। अगला प्रश्न है, भारतीय खनिज पदार्थों का भंडार गिरी कहलाता है, तो ये कहलाता है छोटा नागपुर का पठार, है ना। कर्नाटक राज्य में स्थित बाबा बुदन की पहाड़ियां किस खनिज के उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है? ये लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक लोहा उत्पादन करने वाला राज्य है तो उड़ीसा। कौन है? उड़ीसा। भारत में पाए जाने वाला अधिकांश लौह अयस्क किस प्रकार का है? तो हेमेटाइट है। किस प्रकार का है? हेमेटाइट है। अगला प्रश्न देख लीजिए, जावर एवं रामपुरवा आगूचा, रामपुरा आगूचा खनन क्षेत्र किस राज्य से संबंधित है? ये सीसा जस्ता से रिलेटेड है। भारत का सर्वाधिक जस्ता उत्पादक राज्य है ये आपका राजस्थान है। भारत में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये आपका उड़ीसा है। जिप्सम प्रचुर मात्रा में कहाँ उपलब्ध है? तो ये आपका राजस्थान में उपलब्ध है। कोडरमा किस खनिज के उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये अभ्रक के लिए प्रसिद्ध है। अभ्रक के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो अब इसका प्रथम स्थान है ना, प्रथम स्थान है। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वोत्तम श्रेणी का संगमरमर किस स्थान से पाया जाता है? ये मकराना में मिलता है। कहाँ पे? मकराना में। गुजरात में बड़ोदरा क्षेत्र की मोतीपुर पुरा खान कौन कौन सा पत्थर निकाला जाता है वहाँ से? तो वहाँ से सफ़ेद संगमरमर निकाला जाता है। अगला प्रश्न, कोलार स्वर्ण खदान किस राज्य में स्थित है? ये आपका कर्नाटक में स्थित है। भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार है? ये आपका केरल में है। कहाँ पर है? केरल में है। अगला प्रश्न है, टंगस्टन उत्पादन के लिए प्रसिद्ध डेगाना खान किस राज्य में स्थित है? तो ये राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट, देश के कुल कोयला उत्पादन में झारखंड की भागीदारी है फोर्टी परसेंट। कितना है? Forty percent. अगला प्रश्न, झारखंड में कोयला की खानें स्थित है? तो ये झरिया में स्थित है। कहाँ पे? झरिया में। भारत में सर्वप्रथम सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कोयला का उत्खनन किस स्थान पर किया गया है? तो ये रानीगंज में किया गया है। नेवेली में खनन किया जाने वाला प्रमुख खनिज कौन सा है? तो लिग्नाइट है। कौन सा है? लिग्नाइट है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए, भारत में सबसे अधिक कोयले के भंडार हैं तो दामोदर घाटी में। कहाँ पर है? दामोदर घाटी में। अगला प्रश्न है आपका, पश्चिम बंगाल में रानीगंज का संबंध है तो कोयला क्षेत्रों से। किससे? कोयला क्षेत्रों से। भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं तो ये झारखंड में पाए जाते हैं। कहाँ पे? झारखंड में। नेक्स्ट है, झरिया कोयला क्षेत्र झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो ये धनबाद में स्थित है। नेक्स्ट है, किस नदी घाटी को भारत का रूर कहा जाता है? तो भारत का रूर कहा जाता है दामोदर नदी घाटी को, है ना। संचित भंडार एवं उत्पादन की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है दामोदर घाटी कोयला क्षेत्र। कौन सा है? दामोदर घाटी कोयला क्षेत्र। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो अगला प्रश्न आप देख लीजिए यहाँ पर, भारत में खनिज उत, तेल का उत्पादन सर्वप्रथम प्रारंभ किया गया था तो डिगबोई में। कहाँ पे किया गया था? डिगबोई में। तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ छप्पन में हुई। काइकालूर खनिज तेल क्षेत्र किस नदी घाटी क्षेत्र में स्थित है? ये कृष्णा गोदावरी नदी घाटी क्षेत्र में स्थित। अगला प्रश्न है, भारत की सबसे महत्वपूर्ण यूरेनियम खान कहाँ स्थित है? ये जादूगोड़ा में स्थित है। कहाँ स्थित है? जादूगोड़ा में। नेक्स्ट है, बैलाडीला किस, किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। खेतरी किसके लिए प्रसिद्ध है? तांबा के लिए प्रसिद्ध है। भारत में अंकलेश्वर किसके उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो पेट्रोलियम के उत्पादन के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट है, पनियान तथा इरुला जनजातियां किस राज्य में निवास करती थी? केरल राज्य में निवास करती है। नेक्स्ट है, दफला तथा सिंहपो जनजातियां किस प्रदेश में पाई जाती है? अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, लेप्चा तथा भूटिया जनजातियां का निवास क्षेत्र कहाँ है? ये सिक्किम है। कहाँ है? सिक्किम। आदिवासी समूह सहारिया का संबंध किस राज्य से है? तो आपका राजस्थान से है। मुंडा जनजाति कहाँ निवास करती है? तो ये झारखंड में निवास करती है। कुकी जनजाति के लिए लोग रहते हैं, कुकी जनजाति के लोग मणिपुर में रहते हैं। नेक्स्ट है, गारो खासी जयंतिया जनजातियां किस क्षेत्र में निवास करती है? मेघालय में निवास करती है। अगला है, आबो जनजाति संबंध। आबो जनजाति असम से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है?
असम से रिलेटेड है। नेक्स्ट है गोंड जनजाति का निवास क्षेत्र है तो आंध्र प्रदेश। भारत का सबसे बड़ा जनजातीय समूह है गोंड। चेंचू जनजाति किस प्रदेश में निवास करती है? तो ये आंध्र प्रदेश में निवास करती है। ओराव जनजाति किस राज्य से संबंधित है? तो झारखंड राज्य से संबंधित है। टोडा जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो नीलगिरी पहाड़ियों में पाई जाती है। अगला प्रश्न, झारखंड राज्य की सबसे बड़ी जनजाति है तो ये आपका कौन सी है? संथाल है। कौन सी है? संथाल। अगला प्रश्न है, गारो जनजाति मेघालय बोडो निवास करती है गारो पहाड़ी में, गद्दी लोक निवास करती है हिमाचल प्रदेश के क्षेत्र में, भील जनजाति पाई जाती है महाराष्ट्र में। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति आपका गोंड है। बिरहोर का शाब्दिक अर्थ है जंगल का आदमी। धूमकुरिया जनजाति की सामाजिक संस्था ओराव है। क्या है? ओराव। अगला जो प्रश्न है वो आप देख लीजिए अपने स्क्रीन पर। चिंचू जनजाति किस प्रदेश में? तो आंध्र प्रदेश में। ओराव जनजाति झारखंड में। टोडा जनजाति पाई जाती है नीलगिरी पहाड़ी क्षेत्रों में। झारखंड राज्य की सबसे बड़ी जनजाति है संथाल, है ना? कौन सी है? संथाल। इसके अलावा ये तो आपने देख ही लिया। अगला प्रश्न है, नासिक किस नदी के किनारे स्थित? नासिक गोदावरी नदी के किनारे स्थित है ना? किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? राप्ती नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है। गंगा यमुना का उद्देश्य सरस्वती के संगम पर स्थित नगर है तो इलाहाबाद। गोवा राज्य की राजधानी पणजी किस नदी के किनारे स्थित है? ये मांडवी नदी के किनारे स्थित है। आगरा किस नदी के किनारे स्थित है? ये जमुना नदी के किनारे स्थित है। अगला जो प्रश्न है आपका देख लीजिए, जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? झेलम नदी के तट पर स्थित है। सूरज किस नदी के तट पर स्थित है? ताप्ती नदी के तट पर। उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? ये क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है। अगला है जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? जमशेदपुर स्वर्ण रेखा नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? नासिक गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। जौनपुर किस नदी के तट पर स्थित है? जौनपुर गोमती नदी के तट पर स्थित है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला है गंगा नदी के किनारे स्थित सबसे बड़ा शहर है कानपुर। कौन है? कानपुर। स्टील सिटी राउरकेला किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये आपका ब्राह्मणी नदी के तट पर स्थित है। अगला है अयोध्या किस नदी के तट पर स्थित है? अयोध्या सरयू नदी के तट पर स्थित है। अगला है गंगा नदी के तट पर स्थित प्रमुख शहर कौन है? तो गंगा नदी के तट पर स्थित प्रमुख शहर है हरिद्वार, कानपुर, इलाहाबाद, वाराणसी, पटना, मुंगेर, भागलपुर, श्रीलंका। इस तरह से यह बेहतरीन मैराथन क्लास समाप्त हुआ, आपका कंप्लीट रिवीजन हुआ। आप इस क्लास को अच्छे ढंग से देख लीजिएगा, आपका एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, इसका 100% गारंटी है। तो अगर आप हमारे चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।